हे गाइस, आपका भी mobile phone कभी ना कभी गर्म तो हुआ होगा, तो मैं आपको इसका रीज़न बताता हूँ कि आखिर ऐसा क्यों होता है और साथ में इसका सल्यूशन कि ऐसा करने से आपका मोबाइल कभी गर्म नहीं होगा। स्मार्टफोन की डिस्प्ले की ब्राइटनेस हमेशा फुल रखने से भी phone गर्म होता है। दरअसल ब्राइटनेस फुल रहने से डिस्प्ले गर्म होती है और इसके नतीजे में मोबाइल का प्रोसेसर भी गर्म होने लगता है और जल्दी बैटरी ख़त्म होने लगती है और साथ ही साथ phone भी गर्म होता है, जो कि इसका मेन रीज़न है। इसलिए अपने phone की ब्राइटनेस को अपनी ज़रूरत के मुताबिक ही रखना चाहिए और वैसे भी कम ब्राइटनेस आपकी आँखों के लिए काफ़ी अच्छी होती है। सेकंड, बैकग्राउंड में चलने वाले ऐप्स। शायद आपने अपने phone में काफ़ी सारे ऐसे ऐप रखे होंगे जिनका कि इस्तेमाल आप महीने में एक या दो ही बार करते हैं, मगर ध्यान रखिए कि ये ऐप phone के बैकग्राउंड में चलते रहते हैं और अपना स्पेस लेते हैं, यानी किसी न किसी तरह से ये ऐप्स आपके phone में एक्टिव रहती हैं और phone की चार्जिंग इस पर ही खर्च होती है। आप बहुत सारे ऐप खोल तो लेते हैं मगर उन्हें बंद करना भूल जाते हैं। इससे भी आपके phone की बैटरी और चार्जिंग पर असर पड़ता है और नतीजे में प्रोसेसर और फिर पूरा मोबाइल गर्म होता है। इसलिए phone का इस्तेमाल ना होने पर बैकग्राउंड ऐप्स को बंद कर दें, साथ ही फालतू की ऐप को मोबाइल से अनइंस्टॉल कर दें। स्मार्टफोन को 80% से ज़्यादा कभी चार्ज ना करें, ज़्यादा चार्ज होने पर वो ओवरहीट करने लगता है। रात में phone चार्ज करते वक्त उसे कभी भी चार्जिंग पे ना लगाएं, हमेशा उसको चार्जिंग से हटा के ही सोएं। पूरी रात चार्ज होने पर बैटरी पर असर पड़ता है, जिससे मोबाइल के ब्लास्ट की संभावना बढ़ जाती है। phone को चार्जिंग पर लगा कर ना छोड़ें कभी भी, बल्कि उसका ध्यान रखना चाहिए और उसकी हीटिंग चेक करते रहनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपका phone ओवर हीटिंग कर रहा है चार्जिंग पर लगा के, तो आपको उसे तुरंत हटा देना चाहिए। तो गाइस, mobile phone के बारे में ये फैक्ट जान के कैसा लगा, चैट सेक्शन में बताना ना भूलें।